अश्विन मास की प्रतिपदा के साथ शारदीय नवरात्रि की शुरुआत हो जाएगी। इस साल नवरात्रि काफ़ी शुभ मानी जा रही है। नौ दिनों तक पड़ने वाले इस पर्व में माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है। इस साल पूरे नौ दिनों की नवरात्रि पड़ रही है।
तो
तो आइए जानते हैं कि माँ दुर्गा के इस बार हाथी पर सवार होके आने से क्या असर पड़ेगा। देवी भागवत पुराण में माँ दुर्गा की सवारियों के बारे में विस्तार से वर्णित है। वैसे तो माता रानी सिंह की सवारी करती हैं, लेकिन नवरात्रि में माँ दुर्गा धरती पर आती हैं तो उनकी सवारी बदल जाती है। माँ जगदम्बा की सवारी नवरात्रि के प्रारंभ होने वाले दिन पर निर्भर करती है। नवरात्रि की शुरुआत जिस दिन होती है उस दिन के आधार पर उनकी सवारी तय होती है। इसी प्रकार से वह जिस दिन विदा होती हैं उस दिन के आधार पर प्रस्थान की सवारी तय होती है। इस बार शारदीय नवरात्रि की शुरुआत सोमवार के दिन हो रही है। मान्यता है कि जब भी नवरात्रि की शुरुआत रविवार या सोमवार से होती है तो माँ दुर्गा हाथी पर सवार होकर जाती हैं। हाथी पर सवार होकर माँ दुर्गा अपने साथ ढेर सारी खुशियाँ और सुख समृद्धि लेकर आती हैं। शारदीय नवरात्रि 26 सितंबर से शुरू हो रही है और इसका समापन 5 अक्टूबर दिन बुधवार को होगा। मान्यता के अनुसार बुधवार और शुक्रवार को माता रानी के प्रस्थान की सवारी हाथी ही होती है। जब माता रानी हाथी पर प्रस्थान करती हैं तो देश में अधिक बरसात होने की संभावना बढ़ती है। यदि नवरात्रि सोमवार या रविवार से शुरू होती है तो माँ का वाहन हाथी, जो अधिक वर्षा का संकेत देता है। वहीं यदि नवरात्र मंगलवार और शनिवार से होता है तो माँ का वाहन घोड़ा, जो सत्ता परिवर्तन का संकेत देता है। इसके अलावा गुरुवार या शुक्रवार से होने पर माँ दुर्गा डोली में बैठकर जाती हैं, जो रक्तपात, तांडव, जन धन हानि का संकेत। वहीं बुधवार के दिन से नवरात्रि की शुरुआत होती है तो माँ नाव पर सवार होकर आती हैं और अपने भक्तों के सारे कष्ट को हर लेती हैं। यदि नवरात्रि का समापन रविवार और सोमवार को हो रहा हो तो माँ दुर्गा भैंसे की सवारी से जाती हैं। इसका मतलब है देश में शोक और रोग बढ़ेगा। वहीं शनिवार और मंगलवार को नवरात्रि का समापन हो तो माँ जगदम्बा मुर्गे पर सवार होकर जाती हैं। मुर्गे की सवारी दुख और कष्ट की वृद्धि की ओर इशारा करता है। बुधवार और शुक्रवार को नवरात्रि समाप्त हो तो माँ की वापसी हाथी पर होती है, जो अधिक बरसात की ओर संकेत करता है। इसके अलावा यदि नवरात्र का समापन गुरुवार को हो रहा हो तो माँ दुर्गा मनुष्य के ऊपर सवार होकर जाती हैं, जो सुख और शांति वृद्धि की ओर इशारा करता है। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दे और अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे। जय श्री कृष्ण।